दोस्तों, अगर आपने Upstox में अपना डीमैट अकाउंट खुलवाया है और आप जानना चाहते हो कि Upstox में शेयर्स को कैसे खरीदा जाए, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं कि Upstox में कितने तरीके के ऑर्डर्स होते हैं, क्या क्या डिफरेंट ऑर्डर टाइप्स हैं, उनका मतलब क्या है, और दोस्तों शेयर्स को किस तरीके से बाय किया जा सकता है। दोस्तों पर्टिकुलरली मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप डिलीवरी में शेयर्स खरीदना चाहते हैं तो लिमिट ऑर्डर और मार्केट ऑर्डर से किस तरीके से आप शेयर्स को खरीद सकते हैं और किस तरीके से दोनों में दोस्तों क्या डिफरेंस है और किस तरीके से आप अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं, यहाँ पर मैक्सिमम चांसेस क्रिएट कर सकते हैं आपके प्रॉफिट के। तो दोस्तों इस ये सारी जानकारी के लिए इस वीडियो में लगातार बने रहिए। मेरा नाम है विकास मीणा, आप देख रहे हैं mycompany. स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों वीडियो को। तो सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल में जाकर के Upstox का ऐप खोलेंगे। तो यहाँ पर जैसे ही आप Upstox पर क्लिक करेंगे, इस तरीके से आपको पूछेगा, आपको यूज़र आईडी दिखाएगा, ऊपर नीचे आपका पासवर्ड पूछेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप अपना पासवर्ड डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये डेट ऑफ बर्थ भी पूछ रहा है। दोस्तों डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद ये प्रोसेस हो रहा है और इसने अब ओपन कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले जो नीचे वॉच लिस्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर आप देखेंगे कि सेंसेक्स और निफ्टी यहाँ पर दिखाता है और यहाँ पर इसके अलावा और भी सारी कई सारी इंडेक्सेस हैं जिनका आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ऑर्डर्स का यहाँ पर सेक्शन दिखाता है। इसमें आपके कोई ऑर्डर अगर प्लेस हुए हैं तो ऑल सेक्शन में सारे ऑर्डर्स आ जाएंगे। कोई ऑर्डर अगर आपका ओपन है तो वो आ जाएगा, क्लोज ऑर्डर यहाँ पर दोस्तों आ जाते हैं इस तरीके से। पोर्टफोलियो में जाकर दोस्तों आप अपना पोर्टफोलियो चेक कर सकते हैं, कौन कौन से स्टॉक्स में आपने पोजीशन बनाई हुई है। होल्डिंग्स, पोजीशन का मतलब है कोई अगर आपके ऑर्डर एक्टिव हैं अभी कोई तो वो पोजीशंस में आते हैं। होल्डिंग्स में दोस्तों आपके जो स्टॉक्स खरीदे हुए हैं वो आते हैं यहाँ पर। और इसके बाद दोस्तों फंड्स में जाकर आप अपना पैसा देख सकते हैं, पैसा ऐड कर सकते हैं, पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। इन्वेस्ट में जाकर के दोस्तों आप गोल्ड खरीद सकते हैं, आईपीओ, म्यूचुअल फंड्स, इन सब में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमको यहाँ पर शेयर्स खरीदने हैं, शेयर्स खरीदने का प्रोसेस इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों ट्राई कर लेते हैं। सबसे पहले वॉच लिस्ट में आप जाइए, वॉच लिस्ट में जाकर के जो भी शेयर आपको खरीदना है, यहाँ प्लस के निशान पर ऊपर क्लिक कीजिए आप। यहाँ पर मान लीजिए कि मैं भेल का शेयर खरीदना चाहता हूँ तो भेल में क्लिक करूँगा। अब दोस्तों भेल में जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कई सारी चीज़ें आती हैं, जैसे भेल के नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है टॉप में एनएसई इक्विटी, इसके नीचे लिखा हुआ है जुलाई फ्यूचर्स। तो दोस्तों ये F U T, F U T last में लिखा हुआ है, ये फ्यूचर्स हैं। जो सी ई लिखा हुआ है दोस्तों ये ऑप्शंस होते हैं इस तरीके से ऑप्शंस, ये पी ई पुट ऑप्शन है, ये कॉल ऑप्शन है, ये इस तरीके से ऑप्शंस है नीचे। तो आपको एनएसई इक्विटी जहाँ पर देखे शेयर के नीचे वही दोस्तों क्लिक करना है और इसको आप एक बार ऐड कर लीजिए। और ऐड नहीं करना चाहते दोस्तों इस पर क्लिक कर दीजिए आप एक बार। फिर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नीचे देखेंगे कि बाय और सेल का ऑप्शन आपके पास आ जाता है। अब बाय और सेल में से आप अगर आप इसको शॉर्ट सेल करना चाहते हैं तो डायरेक्ट सेल कर सकते हैं, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों हम खरीदने का देखने वाले हैं, तो खरीदने का एक बार ट्राई कर लेते हैं। बाय पे हमने क्लिक किया तो इसके बाद दोस्तों ये बनकर आ जाता है कि इसका करंट प्राइस क्या चल रहा है। तो दोस्तों सिक्सटी फोर पॉइंट फाइव ज़ीरो इसका प्राइस चल रहा है। और इसके बाद दोस्तों इसके नीचे ये देखिए प्रोडक्ट लिखा हुआ आ रहा है। प्रोडक्ट में दोस्तों यहाँ पर एक एरो बना हुआ है, तो इसके नीचे आपको डिलीवरी और इंट्राडे दो ऑप्शन दिखते हैं। अगर अगर आप दोस्तों शेयर को एक दिन से ज़्यादा के लिए होल्ड करने का सोच रहे हैं तो वहाँ पर आपको डिलीवरी में इसको ख़रीदना चाहिए, और अगर आप उसी दिन इसको सेल करने वाले हैं तो आप इंट्राडे में इंट्राडे में क्लिक करके इसको इंट्राडे कर सकते हैं इस तरीके से। तो दोस्तों हम इसको डिलीवरी में ख़रीदने का एक बार देख लेते हैं।
और इसके बाद यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है क्वांटिटी, यहाँ पर आपको इसमें भरना है कि आप कितने शेयर लेना चाहते हैं। तो मैं आपको सिखाने के लिए सिर्फ एक लेना चाहता हूँ। आप यहाँ पर दस, सौ, हज़ार जितने खरीदना चाहें दोस्तों वो आप यहाँ टाइप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अभी सीखने के लिए सिर्फ एक शेयर ले लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिखा रहा है कि ऑर्डर टाइप। अब ऑर्डर टाइप में दोस्तों क्या होता है, यहाँ पर कई जैसे आप क्लिक करेंगे तो चार ऑप्शन आपके पास हैं, limit order, market order, stop loss market, stop loss limit. अब दोस्तों इसमें होता क्या है कि जो मार्केट ऑर्डर है, जो सेकंड नंबर पर दिखा रहा है मार्केट ऑर्डर, तो इस मार्केट ऑर्डर में क्या होता है दोस्तों कि आपको जो भी मार्केट में प्राइस चल रही है उसी प्राइस पर शेयर को खरीदना है, तो आप मार्केट ऑर्डर प्लेस करेंगे। यानी कि जैसे अभी 64.5 है तो थोड़ी देर में 64.55 हो जाएगा। तो जैसे ही आप ऑर्डर प्लेस करते हैं तो उस टाइम क्या प्राइस होती है मार्केट में, उसी प्राइस पर आपको वो ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। तो इससे आ, मतलब अगर आप ज़्यादा हेडेक नहीं लेना चाहते हैं, सिंपली ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं तो मार्केट ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। वहीं लिमिट ऑर्डर का क्या फ़ायदा है, लिमिट ऑर्डर में दोस्तों आप लिमिट ऑर्डर में जा करके आप अपने डिजायर्ड प्राइस पर किसी स्टॉक को खरीद सकते हैं। जैसे अभी देख लीजिए sixty four point four point five five इसका प्राइस हो चुका है बेल का, बट आप चाहते हैं कि इसको sixty four four point five zero पर खरीदें। तो दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पर लिमिट ऑर्डर सेलेक्ट करने के बाद, यहाँ पर लिमिट ऑर्डर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपसे ये प्राइस पूछेगा। अब इस प्राइस में आप यहाँ पर sixty four point five zero dial कर दीजिए। अब ये sixty four point five zero पर जब ये स्टॉक आ जाएगा तो वहाँ पर आपका ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा। लेकिन दोस्तों इसमें डिसएडवांटेज ये है कि अगर यहाँ पर sixty four point five zero पर ये प्राइस नहीं आया और ये ऊपर ही चला चलता क्या चला गया तो आपका दोस्तों ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा और डे के एंडिंग पर आपका ऑर्डर ये अपने आप कैंसिल हो जाएगा। अब इस तरीके से ये डायल करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है अप्लाई एडवांस सेटिंग, तो आप चाहें तो यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स भी लगा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर ऑर्डर कॉम्प्लेक्सिटी दिखा रखा है। अब इसमें यहाँ पर आप जाते हैं तो देखते हैं cover order one cancels other after market order. अब कवर ऑर्डर में दोस्तों क्या होता है, कवर ऑर्डर में आप ऑर्डर के साथ साथ एक स्टॉप लॉस भी प्लेस कर सकते हैं। तो ये ज़्यादातर इंट्राडे के लिए यूज़ होता है। जैसे इसमें लिखा भी हुआ है नॉट अवेलेबल फॉर डिलीवरी, और ये one cancels the other order, ये भी दोनों ही ऑर्डर दोस्तों डिलीवरी में अवेलेबल नहीं है। इसके लिए आप अगर इंट्राडे में ट्रेड करने वाले हैं तो तब आप इनको यूज़ कर पाएंगे। इसके नीचे जो ए एम ओ ऑर्डर है दोस्तों, इसका मतलब आप समझ लीजिए, इसका मतलब ये है कि अगर आप सुबह सवा नौ से शाम को साढ़े तीन बजे तक अगर ऑर्डर प्लेस नहीं करते हैं जब मार्केट का ओपन रहता है, उसके अलावा अगर आप किसी टाइम ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं शाम को साढ़े तीन बजे के बाद और सुबह सवा नौ से पहले अगर आप ऑर्डर प्लेस करते हैं, अगर आप सैटरडे संडे को या हॉलीडे हॉलीडे पर ऑर्डर प्लेस करते हैं तो वहाँ पर आपको ए एम ओ में जा करके यहाँ एडवांस सेटिंग में से ए एम ओ करना होगा और वैलिडिटी को डे करना होगा। उसके बाद दोस्तों आप अपना ऑर्डर प्लेस कर पाएंगे। जिस तरीके से अगर अभी तो जैसे और मार्केट खुला हुआ है दोस्तों, नौ बजकर सत्ताईस मिनट हो रहे हैं, तो मार्केट खुला हुआ है तो हमें अभी इसको कुछ भी नहीं करना, हम इसे बंद कर देंगे। तो हम दोस्तों यहाँ पर हमने देख लिया, अब इसको रिव्यू कर देंगे। नीचे रिव्यू ऑर्डर पर जाएंगे तो यहाँ पर सारी चीज़ें बंद करके आ जाती हैं। जैसे सबसे ऊपर आपको देखना है एन एस ई इक्विटी, तो शेयर का टाइप यही होना चाहिए। एनएससी इक्विटी अगर फ्यूचर्स है तो फ्यूचर्स में दोस्तों वो फ्यूचर एंड ऑप्शंस में चला जाता है, तो वो आपको नहीं करना है। अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन करना चाहते हैं तब आप एफ यू टी लिखा हुआ है शेयर को खरीदिए। अगर आप ऑप्शन खरीदना चाहते हैं तो ऑप्शन खरीदने के लिए आपको कॉल ऑप्शन सी ई लिखा हुआ होगा, पुट ऑप्शन लेना चाहते हैं तो पी ई लिखा हुआ होगा लास्ट में, तो उस हिसाब से सेलेक्ट करना होता है। अब दोस्तों हमें जब एन एस सी इक्विटी में खरीदना है, कैश में खरीदना है, तो दोस्तों यहाँ पर क्वांटिटी एक आ जाती है। हमने जो ऑर्डर प्लेस किया उसका रिव्यू दिखा रहा है, यहाँ पर एक क्वांटिटी दिखा रहा है, ऑर्डर हमारा टाइप लिमिट हमने सेलेक्ट किया है तो लिमिट दिखा रहा है। अगर आप ये ऑर्डर लिमिट की जगह मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो प्राइस दिखा रहा है नीचे sixty four point four point five zero, ये प्राइस भी नहीं दिखाता। पोजीशन हम डिलीवरी लेना चाहते हैं क्योंकि हम एक से ज़्यादा दिन इसके लिए होल्ड करने वाले हैं। अब यहाँ पर बाय पे आप क्लिक कर देंगे तो दोस्तों बाय, ये देखिए दोस्तों ये अभी ओपन, ये ऑर्डर्स में आ जाता है। यहाँ पर देखिए ये ऑर्डर्स में, ये ऑल ऑर्डर्स में इसको दिखा रहा है। अब हो क्या रहा है एक्चुअली, अब अब अब, अब हमने किया क्या है एक्चुअली, हमने जो प्राइस है वो लगाई है sixty four point five zero, but दोस्तों अभी जो इसका एल टी पी चल रहा है, लास्ट ट्रेडेड प्राइस है वो हो गई है sixty four point eight zero, तो ये तीस पैसे ऊपर चला गया है। तो इस वजह से जब ये तीस पैसे नीचे आएगा तभी दोस्तों हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा। तो हम हम चाहें तो इसे मॉडिफाई भी कर सकते हैं यहाँ नीचे जा करके। तो मैं इसे मॉडिफाई करके एक बार आपको एग्जीक्यूट करके दिखा देता हूँ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ लिमिट की जगह मार्केट पर प्लेस कर देंगे। तो अब जो भी मार्केट प्राइस है sixty four point eight five का जो भी प्राइस है उसी प्राइस पर दोस्तों हमें ये शेयर मिल जाएगा। तो हम दोस्तों मार्केट लगा करके सिंपल ऑर्डर कॉम्प्लेक्सिटी रखते हुए, वैलिडिटी डे रखते हुए रिव्यू करेंगे ऑर्डर को। तो यहाँ पर देख, देख सकते हैं जैसा कि वो प्राइस आ रहा था नीचे, वो प्राइस अब नहीं आ रहा है क्योंकि हम मार्केट मार्केट प्राइस पे ही इसको खरीदना चाहते हैं। तो बाय का जैसे ही आप ऑप्शन प्लेस करेंगे तो दोस्तों ये अभी आपका ऑर्डर जो है वो कंप्लीट हो गया। देखिए दिखा रहा है कंप्लीट हो चुका है, एग्जीक्यूट हो चुका है सिक्सटी फोर पॉइंट। अब आप दिखा रहे हैं कि यहाँ पर आपका जो एवरेज प्राइस है जो दोस्तों नीचे आ गया है वो sixty four point eight five रुपये आ गया है, यानी कि आपने चौंसठ रुपये पचासी पैसे में इस शेयर को खरीद लिया है और आपका कंप्लीट स्टेटस दिखा रहा है। ओपन में नहीं आ रहा है, क्लोज में दोस्तों आपका दिखाएगा, क्लोज में कंप्लीटेड में दिखाएगा ये। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप मैक्सिमम प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आपको दोस्तों लिमिट ऑर्डर हमेशा प्लेस करना चाहिए। लिमिट ऑर्डर में क्या होता है दोस्तों कि आप अपने डिजायर्ड प्राइस पर किसी स्टॉक को खरीद पाते हैं, तो उस तरीके से डिजायर्ड प्राइस पर खरीदने पर आपको दोस्तों उसको लोअर प्राइस पर खरीद पाएंगे और लोअर प्राइस पर खरीदने के बाद आप हायर प्राइस पर जब उसे बेचेंगे तब दोस्तों आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज होगा। तो अगर दोस्तों आपने अभी तक अपने Upstox में डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो मैं दोस्तों आपको नीचे लिंक देने वाला हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप अपना Upstox में डीमेट अकाउंट जरूर खुलवा सकते हैं। Upstox दोस्तों इंडिया का सबसे फास्ट ग्रोइंग ब्रोकर है और टेक्नोलॉजी के मामले में सबसे टॉप मोस्ट ब्रोकर माना जाता है आजकल। और दोस्तों यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग और ऑर्डर प्लेसिंग का प्रोसेस भी बहुत सिंपल है। मैंने कुछ वीडियोज़ भी दे रखे हैं आपको गाइडेंस के लिए, जहाँ पर आप अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस भी देख सकते हैं। और दोस्तों इसके अलावा एक नीचे मैंने मिस कॉल का नंबर भी दे रखा है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो उस पर मिस कॉल दे सकते हैं। और इस तरीके से आप अपना डीमेट अकाउंट Upstox में खुलवा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा नेक्स्ट संडे को दोपहर बारह बजे इसी तरीके के एक नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।